केरल में एक ias अफसर की नियुक्ति पर हंगामा मच गया। भाजपा का कहना है कि केरल सरकार ने विदेश सचिव नियुक्त किया है। इसको लेकर CPIM की अगुवाई वाली LDF गठबंधन सरकार पर भाजपा निशाना साध रही है। भाजपा के प्रवक्ता ने कहा कि तंज कसा और कहा कि क्या अब केरल सरकार रक्षा मंत्री की भी नियुक्ति करेगी। हालांकि केरल के मुख्य सचिव डॉक्टर बी वेणु ने साफ किया है कि राज्य में विदेश सचिव का कोई पद नहीं है। वैसे भी विदेशी मामले केंद्र सरकार के अधीन आते हैं और कोई राज्य सरकार विदेश सचिव नियुक्त नहीं कर सकती। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे होती है विदेश सचिव की नियुक्ति और क्या राज्य में विदेश सचिव की नियुक्ति संविधान के खिलाफ है। दरअसल भारत का विदेश सचिव देश का सबसे बड़ा राजनयिक होता है। वहीं विदेश मंत्रालय का प्रशासनिक प्रमुख भी होता है। विदेश सचिव पद के लिए तय प्रशासनिक कामकाज के अलावा विदेश सचिव वास्तव में विदेश मंत्रालय की आंतरिक नीतियों और प्रशासनिक मामलों में विदेश मंत्री का प्रमुख सलाहकार की भूमिका निभाता है। ये पद भारतीय विदेश सेवा यानी IFS अफसर के पास होते हैं, जो भारत सरकार के सचिव स्तर का अधिकारी होता है। भारत के संविधान के अलावा 7वीं अनुसूची में संघ की सूची का जिक्र किया गया। संविधान की इस अनुसूची में राष्ट्रीय महत्व के विषय शामिल किए गए। इस अनुसूची में शामिल किए गए विषयों पर केवल केंद्र सरकार ही कोई कानून बना सकती है। संघ सूची को सूची 1 के नाम से भी जाना जाता है, जिससे लगभग 100 विषय शामिल किए जाते हैं। विदेश मामले भी इसी अनुसूची के अंतर्गत आते हैं। विदेश मंत्रालय में विदेश सचिव की नियुक्ति मंत्रिमंडलीय नियुक्ति समिति की ओर से की जाती है। आमतौर पर विदेश सचिव का कार्यकाल 2 साल के लिए होता है, हालांकि सरकार की ओर से इसे बढ़ाया जा सकता है। विदेश सचिव वास्तव में राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिमंडल, संसद और विदेश मंत्री के प्रति उत्तरदायी होता है। ऐसे में किसी राज्य में विदेश सचिव की नियुक्ति हो ही नहीं सकती। अगर ऐसा होता है तो इसे पूरी तरह से असंवैधानिक माना जाएगा। दरअसल मीडिया में खबर आई थी कि केरल सरकार ने ias अफसर की वासुकी को विदेश सचिव नियुक्त किया है। इस पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के सुरेंद्र ने केरल सरकार के कदम को संविधान की संघ सूची का उल्लंघन करार दिया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा था कि केरल सरकार के अधिकार क्षेत्र से बाहर है।
LDF की सरकार के पास विदेश से जुड़े मामलों में कोई अधिकार नहीं है। ये कदम असंवैधानिक है, जो एक खतरनाक मिसाल कायम कर सकता है। उन्होंने सवाल भी किया कि क्या केरल के मुख्यमंत्री pinarayi vijayan राज्य को एक अलग देश बनाना चाहते हैं। इसी पर केरल की मुख्य सचिव डॉक्टर वी वेणु ने सफाई दी। उन्होंने बयान जारी किया कि राज्य में विदेश सचिव का कोई पद नहीं है। इस मामले में मीडिया आई रिपोर्ट फर्जी है। केरल की एक मुख्य सचिव ने साफ किया कि केरल सरकार के साथ कई विदेशी एजेंसियां, दूसरे देशों के दूतावासों में काम करने वाली संस्थाएं, बहुपक्षीय एजेंसियां और प्रतिनिधिमंडल नियमित संपर्क में रहते हैं। ऐसा केवल केरल सरकार के साथ नहीं है, बल्कि ये सारी एजेंसियां दूसरे राज्यों की सरकारों के साथ नियमित संपर्क में रहती हैं। मुख्य सचिव ने स्पष्ट किया कि केरल के प्रधान सचिव सुमन बिल्ला पहले इस डिवीज़न के प्रभारी थे। हाल ही में वो केंद्रीय सेवा में चले गए। इसके बाद उनका प्रभार ias अफसर के वासुकी को दे दिया गया। वरिष्ठ ias अफसर के वासुकी को विदेशी सहयोग से संबंधित इस डिवीज़न का अतिरिक्त प्रभार 15 जुलाई को केरल सरकार ने दिया था। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र के किसी मामले में केरल सरकार ने कोई हस्तक्षेप नहीं किया है। केरल सरकार में बैठे लोग इस आधारभूत तथ्य से अनजान नहीं हैं कि विदेशी मामले वास्तव में केंद्र सरकार का विषय है।